आज हम discuss करेंगे, Delhi University के application form के बारे में बहुत important चीज हैं, बहुत सारे student वेरे पस comment section में बोल रहे थे कि इस यहरा हम है Delhi University के application form के बारे में update दो, कब application form आएंगे, admission process क्या होने वाला है, तो देखिए सब कुछ related है C.U.T. से, जैसे आप लोगों के class 12 के भी date sheet आईए, तो student अव active होगे, boards की exam preparation में, लेकिन आप लोगों को साथ में C.U.T. की preparation भी अच्छे से करनी है, सबसे पहले तो अपने दिमाग में इचीत बढ़ा लेना, अगर आपको Delhi University में admission लेना है तो, अब यहाँ पर admission लेने के लिए आप लोगों को इनका application form फिल करना होता है, लेकिन उससे प नहीं होती है, पहला होता है phase 1, जो की exam के पहले होता है, यानि कि जिस टाइम पर आप लोगों के exam चल रहे होंगे, according to the NTA 15th of May से आप लोगों के exam चल रहे होंगे, और उसी दोरान बीच में इनका phase 1 का जो है registration आ जाता है, phase 1 में क्या होता है, basic registration होती है, 200 रुबे के application form आपक ताकि आप लोगों का result आने के बाद CUT का सारी information वहाँ से fetch हो सके, अब जब तक result नहीं है भर Delhi University को आपके बारे में कुछ भी नहीं पता है, तो Delhi University क्या करेगा, जैसी आप लोगों का result declare होगा, phase 2 आप लोगों का announce कर देगा, phase 2 क्या होता है, जिसमें आपको application form fill करने के बाद अपनी सारी details दिखने लगेंगी, वो क्या होता है, आप लोगों का roll number हो पर आपने phase 1 में डाल दिया था, जब आपके basic registration स्टार्ट होई, तो application form कब आया आप लोगों का exam के duration के बीच में, तो यह exam का duration कब होने वाला है, 15 मई से, तो आपका application form आ जाएगा लगबग लगबग एक जून के आसपास या फिर 15 मई के तुरंत बाद ही आपका डेलिशोटी हो सकता है कि application form अपना release कर दे क्योंकि aggressive admission process होने वाला इस बार elections भी है, बहुत सारी चीज़ों का impact पड़ता है और हर साल universities के अंदर seats खाले रह रहे हैं, तो हो सकता है कि early admission process इस बार start हो जाए, तो 15 म सब्सक्राइब कर देगा, now Delhi University have your scorecard, your all the details और उस entrance exam जो आपने जो दिया है CUT का, उसके score के basis में किसके score में eligible हो, वो सब भी आपके dashboard में reflect करेगा, यानि कि जितने भी courses में eligible admission के लिए, सब भी वहाँ पर आपको reflect करने शुरू हो जाएंगे, उसके basis में आपने college plus course का selection करेंगे then your admission is done, ऐसी बहुत important information में आप लोगों को detail में देने वाला हूँ, next video के इंदर Delhi University का complete admission process, इस video को देखने के बस जरूर देखना जो कि आपको इसी channel में मिलेगा, चले को subscribe करना ना भूले, बस मेरे साथ आप बने रहिए, और CUT की entrance exam preparation के लिए, आज ही download कर लो higher education की application, जिसमें daily live classes के तुरू आप लोगों की preparation करा रहे है, तो आपको करना क्या है, application जैसी आप download करोगे, application download करने के बाद आप जाओगे courses के page ठीक है, तो courses पर जाने के बाद आप लोगों को सारे courses देखेंगे, अगर आप language और general test के preparation करना चाहते हो, तो वो course भी available है, अगर आप चाहते हो language general test plus domains, domains हमारे पास science और commerce का complete preparation, even arts का भी हमारे पास complete preparation आप लोगों के लिए available है, आपको करना क्या है, application पर जाना है, और अपने related digital domain में आप apply कर रहे हो, अगर आप B.A.C. के लिए apply कर रहे हो, become honors के लिए कर रहे हो, तो B.A.C. के लिए students UT वाला हमारा science stream का जो है course select करेगा, जि student commerce के लिए जा रहा है जाने की B.A.C. में जा रहा है, अगर आप यहाँ पर डेली सुटी के अंदर B.com honors, B.com program के लिए preparation के लिए प्रपरेशन करना चाते हैं, तो इसके लिए आप लोग हमारा C.U.T. हमारा C.U.T. plus I.B.C.T. B.com honors वाला कोर्स ले सकते हैं, C.U.T. L.L.B. U. गेट, complete entrance exam की preparation आप लोगों को higher education के platform पे मिलेगी, तो घबराने की बिल्कुल भी जूरत नहीं है, तो मिलते हैं फिर हम next week अंदर बबैटेक, यार, thank you so much.